हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गणेश, आप देख रहे हैं super tech ganesh। दोस्तों, अगर आप भी देश के बड़े सरकारी बैंकों में से एक bank of baroda में अपना सेविंग अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप घर बैठे ही ऑनलाइन bank of baroda में अपना सेविंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप bank of baroda में सेविंग account online ओपन करते हैं तो आपको इंस्टेंट अकाउंट नंबर आरसी कोड मिल जाता है, साथ आपको फ्री वर्चुअल एटीएम कार्ड भी मिल जाता है। जैसे ही आप इस बैंक अकाउंट में फुल वीडियो केवाईसी कंप्लीट कर लेते हैं, बाय पोस्ट आपको फिजिकल एटीएम कार्ड और चेकबुक भी सेंड कर दिया जाता है। साथ ही आपका mobile banking facility, internet banking facility और यूपीआई की फैसिलिटी आपका इंस्टेंट जनरेट हो जाता है। आप गूगल पे, फोन पे, पेटीएम में भी इस अकाउंट का यूज कर सकते हैं। तो कैसे आपको bank of baroda में अपना सेविंग अकाउंट घर बैठे ऑनलाइन ओपन करना है, इसका A to Z complete process मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूं। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
अब दोस्तों अकाउंट को ओपन करने के लिए आप सबसे पहले गूगल प्ले स्टोर में आके बी ओ बी वर्ल्ड ऐप को इंस्टॉल कर लेंगे। दोस्तों मेरा पहले से इंस्टॉल है, चलिए मैं ओपन कर लेता हूँ। गूगल प्ले स्टोर में आके सबको इंस्टॉल कर सकते हैं। अब जैसे आप ओपन करेंगे कुछ इस प्रकार इंटरफेस आएगा, कुछ सेकंड वेट करेंगे तो सबसे पहले आपको फ़ोन कॉल का परमिशन अलाउ कर देना है। अब देख सकते हैं आपके सामने लैंग्वेज चूज़ करने का ऑप्शन आ जाता है, तो आप अपने हिसाब से जिस लैंग्वेज में से आपको चलाना चाहते हैं उस लैंग्वेज को चूज़ करेंगे और प्रोसीड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप प्रोसीड कर देते हैं कुछ हाईलाइट आपको देखने को मिले, कर सकते हैं या फिर आप गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे। अब देख सकते हैं आपके सामने अकाउंट ओपन करने के लिए ओपन डिजिटल अकाउंट का ऑप्शन दिख रहा है, आप ओपन डिजिटल अकाउंट पे क्लिक करेंगे। ओपन डिजिटल अकाउंट पे क्लिक करते हैं, आपको लोकेशन का अलाउ एक्सेस करना है तो आप लोकेशन का एक्सेस अलाउ कर देंगे। आप कुछ सेकंड वेट कीजिए। आप देख सकते हैं आपको अकाउंट ओपन करने के लिए चार स्टेप कंप्लीट करने हैं। बहुत ही आसानी से आप इस अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। अब आपको तीन प्रकार का अकाउंट देखने को मिल रहा है यहाँ पे, B three silver account, B three gold account और बी थ्री प्लेटिनम अकाउंट। तो आप zero balance का अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो आप बी थ्री सिल्वर अकाउंट को चूज करेंगे, तो आप एक्सप्लोर बेनिफिट्स ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप एक्सप्लोर बेनिफिट्स ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं आपको यहाँ पे अकाउंट की हाईलाइट दिखाया गया है, अकाउंट की क्या क्या बेनिफिट आपको मिलेगी सब कुछ यहाँ पे बताया गया है। जैसे कि क्वार्टरली एवरेज बैलेंस देख सकते हैं नील है, ये बिल्कुल zero balance का होगा और इस अकाउंट को आप अपने पैन कार्ड और आधार कार्ड से ओपन कर सकते हैं। साथ ही आप आपको यूपीआई की सर्विस मिलेगी, N E F T, R T G S transaction आप इस अकाउंट से फ्री में कर सकते हैं। तो अकाउंट को ओपन करने के लिए अप्लाई ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब कुछ सेकंड वेट कीजिए। अब दोस्तों देख सकते हैं आपके सामने अकाउंट ओपनिंग फॉर्म आ चुका है। तो सबसे पहले आप अपना ईमेल एड्रेस डालेंगे, जिस ईमेल को आप इस अकाउंट के साथ लिंक करना चाहते हैं। तो चलिए मैं अपना ईमेल एड्रेस डाल देता हूं। अब जैसे ईमेल एड्रेस को आप इंटर करते हैं, आपके ईमेल पे एक लिंक सेंड किया जाएगा, उस लिंक पे आपको क्लिक करके ईमेल को वेरीफाई कर लेना है। अब ईमेल जैसे आप लिंक पे क्लिक करेंगे आपका ईमेल वेरीफाई हो जाएगा। अब नीचे आपको मोबाइल नंबर इंटर करना है, तो मोबाइल नंबर यहाँ पे बताया गया है mobile number link to Aadhaar card, आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है वही मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे इंटर करना है। अब जैसे मोबाइल नंबर को आप इंटर कर देते हैं, आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी भेजा जाएगा, वो ओटीपी आपको नीचे के बॉक्स पे इंटर कर देना है। अब दोस्तों आपको पूछा गया है I am not a minor, तो इस पर आपको चेक बॉक्स दिख रहा है, इस पर टिक मार्क लगाएंगे। ये अकाउंट माइनर ओपन नहीं कर सकते, सिर्फ मेजर के लिए है। आपके, आपका अठारह साल उम्र होना चाहिए।
इसके बाद यहाँ पे पूछा गया है I am a resident Indian, इसको भी आप टिक करेंगे। I am not a political expose person, आप पॉलिटिक्स से जुड़े नहीं हैं, इसको भी आप चेक बॉक्स पे टिक करेंगे। I am not a existing customer, आपके पास bank of baroda में पहले से बैंक अकाउंट नहीं है तो इसको भी आप एक्सेप्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको I am a tax resident of Indian, इस पर भी आप टिक मार्क लगाएंगे। इसके बाद आपको F A T C A declaration को एक्सेप्ट करना है तो आप इस टर्म कंडीशन को भी एक्सेप्ट करेंगे, आप इस पर क्लिक करेंगे और एक्सेप्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको दूसरा टर्म और condition general term and condition को भी एक्सेप्ट करना है तो इसको आप रीड करेंगे और एक्सेप्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब आपको सी के वाई सी का टर्म और कंडीशन को एक्सेप्ट करना है तो इसको भी रीड करेंगे और एक्सेप्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों टर्म कंडीशन को एक्सेप्ट करके नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, आप सेकंड स्टेप में आ जाएंगे। अब देख सकते हैं आपके सामने पैन नंबर और आधार नंबर इंटर करने का ऑप्शन आ चुका है। तो पहले आप अपना पिन नंबर डालेंगे, देन इसके बाद अपना आधार नंबर डालेंगे। इसके बाद नीचे आपको दो चेकबॉक्स दिख रहा है, दोनों पे आप टिक मार्क लगाएंगे। अब आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर सिक्स डिजिट ओटीपी सेंड किया जाएगा। वो आधार ओटीपी आपको बॉक्स पे एंटर करना है, देन आपको नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब जैसे आधार ओटीपी डाल के आप नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, आपका टोटली डिटेल आपके आधार कार्ड से फैच कर लेगा। जैसे कि आपका फोटो आ जाएगा, नाम, डेट ऑफ बर्थ, आपका एड्रेस आ जाएगा, आपका पेन नंबर, आपका मोबाइल नंबर, सब कुछ आपको दिखेगा। तो नीचे आप स्क्रॉल डाउन करेंगे। अब दोस्तों आपको ब्रांच चूज़ करने का भी ऑप्शन मिल जाता है, आप अपना ब्रांच चूज़ कर सकते हैं, नहीं तो आपके एड्रेस के हिसाब से आपका ब्रांच ऑटोमेटिक भी यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएगा। अगर आप ब्रांच को चेंज करना चाहते हैं, अपने हिसाब से ब्रांच चूज़ करना चाहते हैं तो चूज़ कर सकते हैं। आपका एड्रेस भी आपके आधार कार्ड से डिटेक्ट कर लेगा। अब आपको प्रोसीड ऑप्शन दिख रहा है, प्रोसीड पर आप क्लिक कर देंगे। अब कुछ सेकंड वेट कीजिए। अब आ जाएंगे आप थर्ड स्टेप में, जहाँ पर आपको अपना कंप्लीट पर्सनल इन्फॉर्मेशन फिल करना होगा। सबसे पहले आपको फादर नेम चूज़ करना है, तो टाइटल में आप मिस्टर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद फादर फर्स्ट नेम डालेंगे, फादर मिडल नेम डालेंगे, फादर लास्ट नेम डालेंगे। इसके बाद आपको मदर नेम फिल करना है, तो टाइटल में आप मिसेज को चूज़ करेंगे। इसके बाद आप अपना mother first name, mother middle name और मदर लास्ट नेम डालेंगे। इसके बाद आपको ऑप्शन मिलता है रिलीजन सेलेक्ट करने का, तो आप अपना रिलीजन चूज़ करेंगे। आप किस रिलीजन में आते हैं, हिंदू है, मुस्लिम है, आप अपने हिसाब से चूज़ करेंगे। इसके बाद यहाँ पे पूछा गया नंबर ऑफ डिपेंडेंट, तो आप अपना फैमिली मेम्बर को यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं कि आपके फैमिली में कितने मेंबर है, तो वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे डिसेबिलिटी के लिए पूछा गया है, अगर आप विकलांग हैं तो आप येस करेंगे, अगर विकलांग नहीं है तो नो को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपको प्लेस ऑफ बर्थ का ऑप्शन मिलता है, ये आप सिलेक्ट कर लेंगे। आप अपने बर्थ प्लेस को चूज़ करेंगे, यानी आप अपने सिटी को भी चूज़ कर सकते हैं जिस सिटी में आपका जन्म हुआ है। इसके बाद आपको एजुकेशन का ऑप्शन मिल रहा है, तो आप अपना एजुकेशन करेंगे कि आप कितना दूर पढ़े हैं, पोस्ट ग्रेजुएट, नॉन ग्रेजुएट। इसके बाद आपको एम्प्लॉयमेंट स्टेटस का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करेंगे और अपना एम्प्लॉयमेंट टाइप चूज़ करेंगे। आप रिटायरमेंट है, सैलरीड पर्सन है, सेल्फ एम्प्लॉयड है, अपने हिसाब से आप चूज़ करेंगे।
इसके बाद पूछा गया है एनुअल ग्रॉस इनकम, यानी आप साल में कितना इनकम करते हैं वो इनकम आप यहाँ पे डाल दें। देन इसके बाद कैटेगरी पूछा गया है आप किस कैटेगरी में आते हैं वो कैटेगरी सिलेक्ट कर लें, S C S T O B C general आप अपने हिसाब से चूज़ कर लेंगे। इसके बाद दोस्तों ऑक्यूपेशन टाइप यहाँ पे पूछा गया है, अब आपको ऑक्यूपेशन टाइप को चूज़ करना है तो इस पर आप क्लिक करेंगे और अपना ऑक्यूपेशन टाइप को चूज़ करेंगे, जैसे कि बिजनेस है, वकील है, इंजीनियर है, डॉक्टर है, बहुत सारे हैं, तो आप अपने हिसाब से अपना ऑक्यूपेशन टाइप चूज़ करेंगे। इसके बाद मैरिटल स्टेटस पूछा गया है तो देख सकते हैं आप अपना मैरिटल स्टेटस को चूज़ कर लेंगे। शादी हो चुका है तो मैरिड, शादी नहीं हुआ है तो अनमेरिड। वाइफ नेम पूछा गया है तो अगर आपका शादी हो चुका है तो आप अपना वाइफ नेम डिटेल डालेंगे, और अगर आप लेडी है और आपका शादी हो चुका है तो आप अपना हस्बैंड का नेम डालेंगे। तो नीचे आप स्क्रॉल करेंगे, अब आपको नॉमिनी डिटेल्स फिल करना है तो आप नॉमिनी डिटेल्स को फिल करने होंगे। जैसे कि यहाँ पे पूछा कि would like provide the nominee details now, तो आप येस पे सिलेक्ट किया हुआ है तो नॉमिनी डिटेल फिल कीजिए, अगर बाद में ऐड करना चाहते हैं तो नो पे सिलेक्ट कीजिएगा। तो सबसे पहले रिलेशन पूछा गया है, रिलेशन को चूज़ करेंगे, नॉमिनी टाइटल सेलेक्ट करेंगे, नॉमिनी फर्स्ट नेम डालेंगे, नॉमिनी मिडल नेम डालेंगे, nominee last name, nominee date of birth और नॉमिनी का एड्रेस और आपका एड्रेस सेम है तो आपको सेम एज एड्रेस इस पर आपको टिक मार्क लगा देना है, और अगर अलग अलग एड्रेस है तो आप एड्रेस को फिल करेंगे। बाद आपको प्रोसीड ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब जैसे प्रोसीड पे क्लिक करते हैं, अब आपको एडिशनल सर्विस देखने को मिलेगा, तो आपको इस अकाउंट में क्या क्या सर्विस चाहिए वो आप सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि इंटरनेट बैंकिंग अगर आपको चाहिए तो इंटरनेट बैंकिंग को सिलेक्ट करेंगे, मोबाइल बैंकिंग चाहिए तो सिलेक्ट करेंगे, यूपीआई की सर्विस चाहिए तो सिलेक्ट करेंगे, वर्चुअल डेबिट कार्ड की सर्विस चाहिए तो सिलेक्ट करेंगे। तो चलिए हमको सभी सर्विस चाहिए, तो देख सकते हैं आपका वर्चुअल डेबिट कार्ड भी यहाँ पे जनरेट हो जाता है। अब इसके बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब जैसे नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करते हैं कुछ सेकंड वेट करेंगे। अब तक आपने अपने एप्लीकेशन में जो भी डिटेल फिल की है वो कंप्लीट डिटेल आपके सामने आ जाएगा। तो देख सकते हैं सभी को आप अच्छे से रीड कर ले कि जो भी आप डिटेल फिल की हैं वो सब कुछ सही तो है। अब दोस्तों सब कुछ चेक करने के बाद आपको सबमिट एप्लीकेशन पे क्लिक कर देना है। अब जैसे आप सबमिट एप्लीकेशन पे क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं आपको कंग्रेचुलेसन का मैसेज मिल जाता है, आपका एप्लीकेशन सक्सेसफुली सबमिट हो जाता है और आपका यूआरएन नंबर भी जनरेट हो जाता है। अब आपको नीचे ऑप्शन दिख रहा है कंप्लीट योर वीडियो केवाईसी, तो जैसे आप कंप्लीट योर वीडियो केवाईसी पे क्लिक करते हैं आपका वीडियो कॉल स्टार्ट हो जाएगा और bank of baroda के जो भी एजेंट होंगे वे आपसे वीडियो कॉल करके आपका केवाईसी कंप्लीट करेंगे। दोस्तों वीडियो केवाईसी कंप्लीट करने के लिए आपको अपने हाथ में आधार कार्ड और पैन कार्ड को रखना है, साथ ही आपको एक ब्लैंक व्हाइट पेपर और पेन रखना है जिसमें आपको सिग्नेचर करके उनको दिखाना है। तो जैसे ही वो वीडियो कॉल करेंगे वे आपसे आपका पर्सनल डिटेल पूछेंगे, आपको अपना आधार कार्ड पैन कार्ड दिखाना है, तो व्हाइट ब्लैंक पेपर पे सिग्नेचर करके भी उनको दिखाना है। अब जैसे आप केवाईसी को कंप्लीट कर लेते हैं आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा और आपको अकाउंट नंबर आईएफएससी कोड मिल जाएगा। साथ ही आप bob world ऐप में मोबाइल बैंकिंग रजिस्ट्रेशन करके आप इस अकाउंट का यूज कर पाएंगे।
दोस्तों आज की इस वीडियो में मैंने आपको complete A to Z process करके दिखा दी है कि कैसे आपको bank of baroda में अपना सेविंग अकाउंट ओपन करना है। आशा करता हूं आपको आज की ये जानकारी अच्छी लगी। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके मन में कोई भी कंफ्यूजन है या फिर डाउट है तो वीडियो के नीचे कॉमेंट जरूर कीजिए और वीडियो को आगे शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।